हाँ तो दोस्तों आईसीआईसीआई बैंक के Q3 के नंबर्स आ चुके हैं तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको आईसीआईसीआई बैंक के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पे पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में जो नेट प्रॉफिट का नंबर है वो 12 परसेंटेज से बड़ा है और ये नंबर आया है 6193 करोड़ पे। और अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस के नंबर्स की बात करेंगे तो यहाँ पे 25 परसेंट की ग्रोथ हमें देखने को मिली है। तो अगर हम देखेंगे क्वार्टरली और ईयरली दोनों ही बेसिस पे नेट प्रॉफिट का नंबर काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो हो रहा है। और अगर हम अब यहाँ पे एनपीए के नंबर, यानी कि जो ग्रॉस एनपीए का नंबर है वो यहाँ पे 4.13 परसेंटेज पे आया है, जबकि पिछले क्वार्टर में ये नंबर 4.82 परसेंटेज पे था। तो यानी कि यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो 0.69 परसेंटेज से यहाँ पे बैंक के ग्रॉस एनपीए के नंबर कम हुए हैं और जो नेट एनपीए का नंबर है वो अभी आया है 0.85 परसेंटेज पे, जबकि पिछले क्वार्टर में ये नंबर 0.99 परसेंटेज पे था। तो यानी कि 0.14 परसेंटेज से यहाँ पे बैंक के नेट एनपीए के नंबर्स भी कम हुए हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो एसेट क्वालिटी काफ़ी अच्छे तरीके से इंप्रूव हुई है। और अगर हम प्रोविजनिंग की बात करेंगे तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 26 परसेंट की प्रोविजनिंग यहाँ पे बैंक ने कम की है और ये नंबर आया है 2007 करोड़ पे। तो देखिए यहाँ पे जो नेट एनपीए का नंबर है, यानी कि जो प्रोविजनिंग के बाद का नंबर है वो एक परसेंट के नीचे आ चुका है। तो अब यहाँ पे बैंक की जो प्रोविजनिंग के नंबर्स होंगे आने वाले क्वार्टर्स में और कम होंगे, तो प्रॉफिटेबिलिटी और अच्छे से बैंक की ग्रो होगी। तो यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक के नंबर्स मुझे कोई इश्यू नज़र नहीं आते हैं। तो देखिए 867 का इसका ऑल टाइम हाई है, तो वहाँ से लगभग सात से आठ परसेंट ये स्टॉक अभी नीचे ट्रेड कर रहा है। तो देखिए अगर हम देखेंगे तो आईसीआईसीआई बैंक और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ये पिछले एक साल में इन्हीं बैंकिंग स्टॉक ने सबसे अच्छे रिटर्न दिए। बाकी कोटक महिंद्रा बैंक हो, एचडीएफसी बैंक हो, तो इन्होंने इतने रिटर्न नहीं दिए। लेकिन ICICI state bank of India के जब दिन अच्छे होते हैं तो दिन ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे होते हैं, लेकिन जब दिन खराब होते हैं तो तब इनके दिन और भी ज़्यादा खराब होते हैं। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी, क्योंकि अगर आप यहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपका रिस्क एपेटाइट हाई होना चाहिए, ये बात आपको भूलनी नहीं है। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि आपको आईसीआईसीआई बैंक के Q3 के नंबर्स के बारे में सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.